हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना नेक्स्ट पार्ट करेंगे लेसन नंबर फाइव का disease and prevention. So start with goitre. Goitre होता है हम आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से, और जो ये डिसीज़ है इससे क्या होता है कि हमारी स्वेलिंग हो जाती है थायराइड ग्लैंड में, नेक में, जैसे आपको पिक्चर दी हुई है उसमें। गोइटर जो किससे हम प्रिवेंट कर सकते हैं? आयोडाइज साल्ट से हमारे फूड में हो। सी फूड जो है वो भी रिच होता है आयोडीन में। नेक्स्ट आ गया हमारा अनेमिया। ये आयरन की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। जो पर्सन अनेमिया से सफ़र करते हैं वो पेल और टायर्ड, थके हुए दिखते हैं, और उनकी जो कलरलेस हो जाती हैं लिप्स भी, और फ्लैट नेल्स जो हैं वो भी पेल हो जाते हैं। अनेमिया में जो हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिन लेवल होता है हमारे ब्लड में, हीमोग्लोबिन होता है हमारे ब्लड में मिक्स होता है, ये रेड पिगमेंट होती है, तो ये कम हो जाता है, इसलिए वो पेल हो जाते हैं। सो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है जो ब्लड की, वो भी कम हो जाती है। और ये किससे क्योर की जा सकती है? जो फूड रिच है हमारा, apple, spinach, banana, pulses, egg yolk, liver, brinjal, jaggery and guava. Jaggery होता है गुड़। सो do you know में लिखा है two billion people in the world suffer from various forms of malnutrition, refers to both under nutrition और ओवर न्यूट्रिशन। दो बिलियन लोग जो हैं वो सफ़र करते हैं किसकी वजह से? माल न्यूट्रिशन की वजह से। माल न्यूट्रिशन क्या होता है? जिसमें जहाँ फिर ज़्यादा मतलब न्यूट्रिएंट्स हो जिसकी बॉडी में, और जहाँ फिर किसी के कम हो। नेक्स्ट आ गया कम्युनिकेबल Disease. कम्युनिकेबल Disease वो होती हैं जो easily पास हो जाएं एक जाने से दूसरे तक, और इसकी कॉजेज़ क्या हैं? These disease are caused by tiny living organisms. ये टिनी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की वजह से होती हैं जिन्हें हम जर्म्स बोलते हैं, जो हमारी बॉडी के अंदर चले जाते हैं। जर्म्स बहुत छोटे होते हैं और हम हमें अपनी आंखों से वो नज़र नहीं आते, और माइक्रोस्कोप की हेल्प से हम उसे देख सकते हैं। इन्हें हम बोलते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या फिर माइक्रोब्स। ये हर जगह मिलते हैं, हर जगह, और वो इतनी जल्दी ग्रो होते हैं जहाँ पे गर्मी हो, फूड हो, हवा हो, और वो हमारी ह्यूमंस और एनिमल्स की बॉडीज के अंदर भी ग्रो करते हैं। जर्म्स कितनी तरह के होते हैं आपको दिए फोर के बैक्टीरिया, ये कॉज करते हैं typhoid, plague, tuberculosis, pneumonia and meningitis. Viruses, viruses जो होते हैं वो स्मॉल एजेंट्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर ग्रो होते हैं। सो ये क्या कॉज कर सकते हैं? Cold, measles, chicken pox, polio, influenza. Protozoa ये मलेरिया कॉज करता है, और amoebic dysentery. Fungi, fungi ये हमें स्किन Disease कॉज करती है जैसे रिंग वॉर्म। आपको पिक्चर दी हुई है साइड पे चारों की, वो आप देख सकते हो। नेक्स्ट आ गया हमारा कम्युनिकेबल Disease कैसे फैलती हैं? बहुत सारी वेज में, थ्रू डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, जिसमें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो। कुछ Disease ऐसी हैं जैसे cold, measles, chicken pox, whooping cough, ringworm और स्कारलेट फीवर, ये क्या है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से ही फैल जाती हैं। जैसे हमारे पास कोई सिक पर्सन हो, उसे ये इन बीमारियों में से कोई एक बीमारी हो तो वो हमें भी आसानी से हो सकती है। इसलिए इससे बचने के लिए हमें हैंकी यूज़ करना चाहिए छींकते समय, सिक पर्सन से दूर रहना चाहिए जिनको ये बीमारियाँ हों। सो नेक्स्ट आ गया इन्फेक्टेड फूड या वाटर की, की हेल्प से भी हो सकती हैं। कॉलेरा टाइफाइड जो है वो इनसे फूड या वाटर कैरिंग जर्म से होता है। ये किसे डाइजेस्टिव सिस्टम को ज़्यादा अफेक्ट करता है। Flies, cockroaches, rats and other small animals जो हैं ये क्या जर्म्स कैरी कर लेते हैं गार्बेज कूड़े से, जहाँ फिर कोई भी हमारे आसपास गंदगी पड़ी है उससे, और हमें हमारा जो अनकवर्ड फूड है उस पर जाके ये बैठ जाते हैं, तो उससे क्या हो जाता है कि हमारा हाइजीन जो है ख़राब हो जाता है अगर वो हम लेते हैं। सो, इसकी मेन कॉजिंग कॉजेस है कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर। मतलब इससे हम बच कैसे सकते हैं? प्रॉपर हमारा फूड, फूड ढका हो, पानी हमारा फिल्टर हो, सैनिटेशन अच्छी हो, कंज्यूमिंग मिल्क, मिल्क लेना और मीट खाना ये इन, इनसे बचाते हैं। एयर की वजह से हो सकता है disease like cold, pneumonia and TB जो है वो एयर की वजह से होती हैं। जब पर्स, एक पर्सन इन Diseases से सफ़र कर रहा होता है, कफ्स और स्नीजेस ड्रॉपलेट्स कंटेनिंग जर्म्स, जब जो हम खांसते हैं उस हवा में जो जर्म्स होते हैं अगर वो बाहर चले जाएं तो वो हेल्दी पर्सन को भी उसे बीमार कर सकते हैं। सो डू यू नो में क्या है? AIDS is a communicable disease caused by virus, cause death and no cure so far. AIDS जो है ये एक कम्युनिकेबल Disease है और ये वायरस से होती है और इससे डेथ भी हो सकती है और इसका इलाज भी नहीं है अभी तक। एनिमल्स की वजह से कैसे हो सकती है? डेंगू, मलेरिया, अगर कोई मच्छर काट ले हमें उसकी वजह से हमें डेंगू हो सकता है। सो नेक्स्ट आ गया Prevention of communicable Disease, इससे हम कैसे बच सकते हैं? किचन, टॉयलेट्स, बाथरूम्स जो है साफ़ होने चाहिए, रेगुलरली करने चाहिए, नेट्स लगा देने चाहिए विंडोज़ और डोर्स पर ताकि जो मच्छर हैं वो अंदर ना आ पाए। अपने हमें अपने आप को बचाना चाहिए मॉस्किटो बाइट से। डस्टबिन जो वो कवर होने चाहिए जहाँ पे गार्बेज हो हमारा, और धूप में रख देना चाहिए। अपना इन्वायरमेंट जो है हाइजीनिक हो, मतलब कि जो हम जिस, जिस जगह से हम खाना ले रहे हैं बाहर वाला खाना नहीं खाना चाहिए हमें। डू यू नो में क्या दिया है कि सिर्फ फीमेल मॉस्किटो जो है वो बाइट करती है ब्लड को।
नेक्स्ट आ गया हाउसेस जो है उनके सनलाइट देनी चाहिए टाइम टाइम पर। बेडिंग और क्लोथ जो है वो उसे भी धूप में रखना चाहिए। जो पेशेंट का रूम है वो भी क्लीन होना चाहिए, जर्म फ्री होना चाहिए। क्लोथ्स और जो पेशेंट की अलग पेशेंट की चीज़ें हैं उन्हें अलग रखना चाहिए। जो चाइल्ड है अगर उसे कोई भी इन्फेक्शियस Disease होती है तो उसे स्कूल नहीं भेजना चाहिए जब तक वो अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता। साफ़ पानी पीना चाहिए पीने के लिए और कुकिंग के लिए। पानी जो है बॉयल करना चाहिए टेन मिनट्स के लिए या फिर क्लीन और कवर्ड कंटेनर्स में स्टोर करके रखना चाहिए। वाटर फिल्टर्स जो हैं वो भी यूज़ करने चाहिए। पानी को क्लोरिनेशन की मदद से हम हमें साफ़ करके पीना चाहिए। जो ऑयल है वो भी लगाना चाहिए। Water tank surface of water in tanks and ponds to describe जो जहाँ से हमारा पानी आता है वहाँ से स्प्रे होनी चाहिए। वैक्सीनेशन होनी चाहिए हमारी। वैक्सीनेशन क्या होती है अब? टीकाकरण जिसे हम बोलते हैं। ये चिल्ड्रंस को मतलब कि जैसे टाइम टाइम पर हमारे इंजेक्शन लगते हैं, वैक्सीन लगती है, पोलियो वैक्सीन होती है, इन्फ्लुएंजा, मतलब ये तरह तरह की वैक्सीन लगवानी चाहिए ताकि हमारी इम्यूनिटी वीक ना हो और जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो रेडी रहे किसी भी Disease के लिए। डू यू नो में क्या लिखा है? Pulse polio is an immunization campaign launched by the Government of India in 1995 to eradicate polio through vaccination. Pulse polio जो है कि इम्यूनाइजेशन कैंपेन है जो लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा 1995 में ताकि जो पोलियो वैक्सीनेशन है वो सबको लग पाए। So thank you for cooperation students. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को और शेयर करना। और अगर आप if you want any video, किसी भी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। Thank you.